सब्सक्राइब करें D-Cricket चैनल को और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि क्रिकेट से जुड़ी हर खबर पहुंचे आपके पास सबसे पहले। हेलो फ्रेंड्स, डिजायर क्रिकेट में आप सभी का स्वागत है। श्रीलंका के खिलाफ सीरीज जीतने के बाद sanju samson ने नहीं मनाया जश्न। जश्न तो दूर, वो टीम के आसपास भी नहीं दिखे। आखिर क्या थी वजह, आइए जानते हैं। जी हां, भारत और श्रीलंका के बीच तीन टी ट्वेंटी मैचों की सीरीज को भारत ने दो जीरो से जीत लिया। आखिरी टी ट्वेंटी में sanju samson को मौका मिला था। हालांकि दूसरी ही गेंद पर संजू आउट हो गए और मायूस होकर पवेलियन लौटे। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि किसी भी टीम के किसी भी सीरीज के जीतने के बाद टीम के सभी पंद्रह खिलाड़ी मैदान पर जाते हैं और एक साथ ट्रॉफी के साथ सेलिब्रेट करते हैं। लेकिन भारत और श्रीलंका के बीच खेली गई तीन टी ट्वेंटी मैचों की श्रृंखला के आखिरी मुकाबले के दौरान ऐसा देखने को नहीं मिला। टीम इंडिया जब ट्रॉफी जीत गई और विराट कोहली ट्रॉफी के साथ सेलिब्रेट करने पहुंचे, उस समय विराट कोहली को लेकर कुल चौदह खिलाड़ी वहां मौजूद थे और एक खिलाड़ी गायब था और वो खिलाड़ी sanju samson थे। अब सैमसन के मैदान पर ना होने की कई वजहें सामने आई हैं। कुछ लोगों का मानना है कि संजू लंबे समय बाद मिले मौके में विफल होने के बाद निराश हो गए और मैदान पर नहीं आए। तो वहीं कुछ लोगों का मानना है कि अगले ही दिन केरल और पंजाब के बीच रणजी मुकाबला खेला जाना है, जिसमें sanju samson केरल की तरफ से शामिल है और चूंकि मैच सुबह साढ़े नौ बजे से शुरू होना था, इसलिए sanju samson जीत के बाद तुरंत वहां से चले गए होंगे। अब बात जो भी हो, लेकिन सैमसन काफी निराश दिख रहे थे। लगभग पांच साल बाद अपने टी ट्वेंटी करियर का दूसरा मैच खेलने वाले सैमसन मात्र दो गेंदें खेलकर आउट हो गए, जिसके बाद वो काफी निराश दिखे। sanju samson पर आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में लिखें और हाँ, D-Cricket को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।